Hello everyone, welcome back. Indian Economy on the Eve of Independence में हम डिस्क्स कर रहे थे about the impact of Britishers policy on different sectors of the Indian economy. Previous दो lectures में हमने डिस्क्स किया था about the agricultural sector and industrial sector और हमने बात की थी कि वे agricultural sector and industrial sector की Britishers period से पहले क्या आलत थी और Britishers की इसी कौन-कौन सी exploitative policies थी इन दोनों को लेकर जिसने हमारी country के दोनों sectors को destroy कर दिया. Third sector that is what foreign trade sector, यह भी अपने आप में बहुत important sector है, क्यों? यह मैं अभी आपको बताता हूँ, क्योंकि वो Britishers के आने से पहले यह भी अपने आप में बहुत-बड़ा growing sector था हमारी country का तो हम बात करेंगे कि Britishers period में हमारा foreign trade sector की क्या हलत थी और Britishers की इसी कौन-कौन सी policies थी, जिसने हमारे foreign trade sector को completely exploit करेंगे. इस topic के अगर आप मेरा first picture देखेंगे, तो उसके अंदर मैंने आपको बताया था about the highlights of the state of Indian economy during pre-Britishers period and Britishers period. मैंने बताया था कि Britishers के आने से पहले हमारी जो country की economy थी, that was a vibrant economy. वो अपने आपने एक vibrant economy थी, और जितने भी sectors जो अभी तक हम पढ़ चुगे और हम जो पढ़ रहे हैं, इन sectors में इंडिया अपने अपने एक leading position में था, leading position में था means agricultural sector, अच्छा growth, अच्छी growth वाल agricultural sector था, अच्छा agricultural produce होता था, हमारे अपने subsistence के लिए और दूसरे जगा भ था, लेकिन developed था, मैं बता चुगा हूँ कि भी modern machinery से काम नहीं होता था, लेकिन हमारे हां का industrial sector अच्छा हासा developed था, लोग industries के अंदे लगे हुए थे, और हिंडी crafts हुआ, जेंसें जोलरीज हुई, दूसरे बहुत सारी यसी चीज़ें थी जो हम बनाते थे, और बनाने के बा पॉजिशन में था, और हम किन-किन चीज़ों का export करते थे, हमारे हां पर export होता था, सबसे पहले तो हैंडी craft का, बहुत famous हैंडी craft हमारे यहां से बनता था, उसके लाद जेंसें जोलरी, इसका जोलरी का export करते थे, और उसके लावा spices का और दूसरी चीज़ों का हम export करते थे worldwide दुनिया की different different countries के अंदर हम इनका export करते थे, आपने सुना होगा कि हमारी country इंडिया को सोने की चिडिया कहा जाता था, सोने की चिडिया क्यूं कहा जाता था, तो इसलिए नहीं कि हमारे पास बहुत सारा gold reserves था like other countries, हमारे पास gold reserves नहीं था, लेकिन हमारा जो business था, foreign trade था, जो export था, वो बहुत high था, और हम क्या करते थे, इन चीजों का export worldwide करते थे, और naturally उस जमाने में कोई इस तरह से currencies, dollar या कोई hard currency थो थी नहीं, तो उस condition में हम जो दुनिया से जो payment लेते थे थे, वो इन form of gold लेते थे, और जब इतना ज़्यादा था था, तो हमारे पास gold, हमारी country में gold का accumulation होनी लगा, हमारे पास बहुत सारा gold होता है, और इस वज़े से हमारी country जो थी, वो सोने की चड़िया कहला है, ठीक हमारे पास कोई actually gold reserve नहीं था, तो हम इन exports की वज़े से, इस foreign trade की वज़े से सोने की चड़िया कहला है, लेकिन मैंने आपको क्या बता है, कि जैसे Britishers आए, तो Britishers ने हमारी country के एक-एक sector के ओपर systematically attack किया, जिसने उन्होंने agricultural sector के ओपर attack किया, मैं आपको बता चुका हूँ, आप महाँ से उसको previous lectures ने उसको देख सकते हैं, चेप्टर की playlist के लिग नीचे description box में, वहाँ से इसको follow कर सकते हैं, कुछ AC policies जिसने agricultural sector को destroy किया, destroy करके रख लिए, तो वो कौन-कौन सी AC policies हैं, जो जिसने हमारी country के foreign trade sector को exploit किया, अब हम उस पर one by one discuss करेंगे, first point है हमारा exporter of raw material, ठीक है, exporter of raw material, जिसको हम क्या बोल सकते हैं, primary goods भी बोल सकते हैं, ठीक है, and importer of finished goods, ठीक है, देखिए हम exporter तो थे, लेकिन पहले Britishers के आने से पहले हम importer of finished goods हुआ करते थे, finished goods हुआ करते थे, means हमने hindi craft बनाया, अब वो हमारे हांका जो cloth है, जो भी stitched product है, वो जाकर कि पूरी दुनिया के अंदर बिखता था, means हम थे exporter of finished goods, ठीक है, हमने jams and jewelries को design के और पूरी दुनिया के अंदर बीचा, means हम finished goods export करते थे तो उस finished goods के बदने में हमें बहुत सारा gold हमारे पास मिलता था, जिसे हमारा accumulation of gold किया, fine, लेकिन Britishers के आने के बाद, जो Britishers की policy थी, especially जो उनकी trade and tariff policy, जिसको हम बोलते है, trade and tariff policy, last time भी बता चुका था, फिर मैं आपको एक बार explain कर दूँगा, उसने हमारी country को exporter of raw material बना दिया, no doubt, Britishers के नहींबा हमारा export surplus था, लेकिन उसके भी कुछ drawbacks से में अभी बनाता हूँ, ठीके, exporter of raw material बना दिया, और importer of finished goods बना दिया, जिस चीज में हम lead करते थे, जिसमें हमारा leading position थी, जो हम exporter of finished goods हुआ करते थे, उसी में हम कुछी वक्त के अंदर क्या बन गया, उसके importer बन गया, इसके पीछे policy थी trade and tariff policy, हमारे यहाँ से क्या किया, कि Britishers ने, मैं आपको previous to previous section ने बता चुका था, कि Britishers ने हमारे यहां के जो farmers थे, peasants थे, उनको food crop से डावर्ड करके cash crop पर लेकर आ गया, और cash crop पर लाने के पीछे उनका जो main whole and sole purpose था, वो यह था कि availability of raw material for the industries running in the Britain, ठीके, Britain में जो भी किमिन आपको बताया था, यह वो period था जब वहाँ पर industrial revolution चल रहा था, तो industrial revolution में नहीं ने industries Britain के अंदर start हो रही थी, तो उनको raw material के लिए इंडिया से अच्छी जगा Britishers को नहीं मिली, तो उन्होंने क्या क्या, cash crop में convert कर थे, just like what cotton, उसके अलावा tea हुआ, coffee हुआ और फिर उसके बाद में आपको बताया था, इंडिया को, और इसके लावा और भी बहुत सारे एसे crops जो उनके finished product को, जो वहाँ पर industries के अंदर काम आते थे, वो सारे के सारे हमारे हां उगाना start कर दे, ठैक, fine, अब जब food crop से cash crop पर farmers divert होगा, यह उनों उगाना start के और यह Britishers उनसे buy करते थे, comparatively इससे ज्यादे incentives वो उनको यहाँ पर देते थे, ठीके, अच्छा, फिर हम इस export को किसी दूसरी country को भी नहीं कर सकते थे, Britishers पीरिड में near about 50, बलके more than 50%, 50% प्लस जो हमारे हां का जो export था, वो majority export हम किसको करते थे, Britishers को करते थे, उन्होंने policies ही इसी बना अच्छा, अगर कोई बंदा किसी दूसरी country को export करना चाहिए, हमारे हांसे और भी export होता था, जिससे स्री लंका में होता था, चाइना में होता था, परशिया means, इरान की side पर यहाँ पर भी हम बहुत सारा export करते थे, लेकिन अगर हमें यहाँ पर export करना होता था, तो फिर वह दिन ब्रिटेन, तो वहाँ पर फिर आपको एक export duty, एक tariff जो था, वो लगा दिये जाता था, अब देखिए, जो product 100 का 100 में ब्रिटेन पर जा रहा है, और अगर मानने 20% भी tax है, तो naturally यह 120 रुपे का हो जाएगा, और यहाँ पर competition के अंदर ब्रिटेन जो है, वो दुनिया की दूसरी countries के ओपर क्या करता था, lead करना, start करता है, dominate करना, start करता है, पर product सस्ता बेच रहा है, सस्ता product बेचे का तो naturally, पूरी दुनिया के अंदर जो demand होगी, वो इनी के products की होगी, तो एक policy यह थी, कि उन्होंने export duty high लगाना start की, किसी भी दूसरी countries में other than Britain, ठीक है, तो हम क्य ब्रिटेन वाले क्या करते हैं, हमारे यहां पर सिर्फ पर्चेस करकर ले जाते हैं, तो पहले जीज़ उन्होंने हमको जो exporter of finished goods थे, British period में, उनको exporter of raw material बना दिया, दुसरा, अब यहां पर, यह भी मैंने आपको बताया था, कि ब्रिटेन में आप raw material इतना सारा दे करके product बना लेंगे, अब वो जो finished goods आप कहां बनेगा, उसको बेचेंगे कहां, तो इंडिया जैसी country उनके पास available थी, तो उन्होंने हमारी country को marketplace बनाया for finished goods, और इसको एक बड़ा importer of finished goods बनाया, मैंने आपको बताया था, कि यह import भी क्या होता है, duty free import हो, duty free import होने की वज़ा से, जो और Britishers, जो वहां से जो कपड़ा बनाते थे, वो लाकर और जो भी दूसरी finish goods बनाते थे, वो लाकर उनोंने इंडिया में sell करना, start करते, और दीरे दीरे इसने हमारे आँगे, जितनी भी handicraft industries थी और दूसरी industries थी, उनको भी खतम कर दिया, और दूसरी बात हमको क्या बना दि तो पहली policy यह थी, trade and tariff policy बोलते हैं, होता यह है कि आज भी government, मैं आपको previous lecture नहीं बता चुका हूँ, कि आज भी government taxes को किसी चीज़ के consumption को control करने के लिए या उसको और circulate करने के लिए बताती है, अगर by chance कि हमारी country को लगता है कि export को हमें ban करना चाहिए, कम करना चाहिए, तो government इसके, इंपोर्ट को हमें कम करना चाहिए, तो government इसके उपर import duty बढ़ा देगा, अब जब import duty बढ़ाएगी तो naturally वो product जो होगा, वो महिंगा हो जाएगा, अब महिंगा हो जाएगा तो वो market के नहीं महिंगा से लोगा, तो उस product को हम क्या करेंगे, consumption कम कर देगा, तो कहने क मीनिंग की होता है, कि यह आज से नहीं, trade and tariff policy बहुत सारों से चल रही है, जो क्या करती है, हमारे यहां के export और हमारे यहां के जो turnover है, उसको control ultimately करती है, तो हमारा first point है, कि Britishers की policy ने हमारी country को exporter of raw material बना दिया, और importer of finished goods बना दिया, वो country जो पहले exporter of finished goods हुआ करती थी, Britishers period के दोरान मर वो importer of finished goods बना है, हमारा second point है, monopoly control of Britishers, monopoly control of Britishers over India's foreign trade, देखें, यह अपने आपने point है, monopoly control का meaning होता है, हमारे foreign trade का पूरा का पूरा control जो था, वो Britishers के हाथ में था, और Britishers ने उसको अपने benefit के लिए और अपनी country के benefit के लिए ही use किया, ठीक है, मैंने आपको अपी थो point के अंदर, कि हमारी country का 50% से ज्यादा का जो foreign trade था, वो हम किसके साथ करते थे, सिर्फ Britishers के साथ में करते थे, इसके लावा हमारा और भी foreign trade दूसरी countries भी चलता था, just like what, स्री लंका से हम करते थे, उसके लावा चाइना से करते थे, और उसके लावा परशिया, means, इरान से भ हमारा, जो, जो, वो country है, वो हमारी इस foreign trade को किस तरह से dominate करती है, ठीक, fine, और ये कैसे possible किया, उन्होंने, due to differential trade or tariff policy, मैंने अभी आपको बता है, trade or tariff policy, अगर आपको बिटेन से business करना है, तो वहाँ पर trade or tariff जो था, वो बहुत least होता था, ये duty free होता था, और अगर आपको दुनिया की दूसरी country से अगर आपको trade करना है, भली आप export करें, import करें, तो वहाँ पर वो heavy tariff या heavy duty लगाते थे, जिस वज़े से उस country से हमारा जो trade है, वो trade क्या होता था, discourage होता था, तो ये problem हमारे साथ चली, means हम exporter import कर रहे थे, लेकिन उसके ओपर dominance जो था, वो dominance पूरी आपने एक importance था, क्यों क्योंकि इसने बृटेन के जो trade था, उसको और और उसकी जो monopoly थी जो world market के पर उसको और ज्यादा बढ़ाया, 1869 से पहले जो Indian ports और बृटेन port के वीच में जो दूरी थी, वो 12,300 miles की थी, ठीके, और स्विस केनल खुलने के बाद में, जब स्विस केनल के थूर हमारे आंके, हमारे आंके, जो ships थे, वो जाने लगे, तो यही दूरी जो थी, यह हो गई, 7,200 miles की, means 5,100 miles का, 5,100 miles, जो था हमारा, जो travel था, India to Britain का, वो कम हो गया, जो पहले, हमारे मुंबई ports और दूसरे ports से, जो ports पूरा आफरिका घूम करके, बृटेन में जाता था, वो उसके बाद में, सुष के नाल के थू जाने लगा, और आप सोचें, 5,100 miles का डिस्टेंस उन्होंने शॉर्ट कर दिया, और यह अपने आप में एक एसा पॉइंट था, जहां से, बिटिशर्स ने हमारी कंट्री के, जो foreign trade है, उसको और अच्छी तरह से control में कर लिया हुआ क्या, कि यह distance कम होने की बज़ा से, जो cost of transportation थी, वो बहुत हद तक reduce हो गई, कितना जादे reduce हो गई, आप सो सकते हैं असकंदर, 5,100 miles का distance कम हो गया, इससे दो फायदे हो गए, कि इंडिया से, बिटेन को दो फायदे हो गए, कि इंडिया से बिटेन में जाने का time भी कम लगी, और transportation cost कम हो गई, तो transportation cost कम होने की वज़ास से, उनका जो product था, वो comparatively, दुनिया के दूसरे product से cheaper था, तो यहाँ पर उसके control ने और intensify कर दिया, means हमारी country में उसका control और ज़्यादा बढ़ गया, तो Swiss Canal एक ऐसा turning point of Britishers का, कि उन, वो, उनके product जो थे, वो market के अंदर और अच्छे से और comparatively सस्ते से लोगे, क्योंकि जो हमारा, जो distance था, वो distance reduce होगे, और distance reduce होगे की वज़ास से, travel timing plus traveling cost, यह में कहूं, transportation cost, ultimately reduce होगे, fine, तो second हमारा point है, monopoly control of British rule, Britishers on, over India's foreign trade, means हमारे पूरे foreign trade की उपर, किसने dominant करके रखा था, Britishers ने dominant करके रखा था, और सारा का सारा majority हमारे आगा, जो foreign trade होता था, वो Britishers से ही होता था, और स्विस्केनल का importance बताया, स्विस्केनल का importance आपके छोटे मोटे question, short answer questions में आ सकता है, या फिर कोई MCQ के अंदर आ सकता है, 1869 के अंदर स्विस्केनल actually open हुई थी, जो एशिया और यूरोप के जो ports, उनको टर्की से होती ह यह जाती है और उसके उन दोनों को क्या करती है, वो connect ultimately करती है, हमारा third point है, surplus trade, यह मैं कहूं, trade surplus for the benefit of Britishers, अब देखिए, एक सबसे बड़ी बात, इसमें यह थी, कि हमारा जो trade surplus था, वो उस टाइम जादा हुआ करता था, अभी भी हम देखें तो हम trade surplus में नहीं है, आज भी हमारी entry trade surplus में, trade deficit के अंदर ही जर्दी current account deficit में, फाइन, लेकिन Britishers के time पर हम trade surplus में हुआ करते हैं, means हमारा import, export में, export हमेशा हमारे import से ज्यादा था, जब export ज्यादा होता है, तो naturally, जो foreign currency होती है, वो हमारे हैं पर आती ही, जिसे मैं आपको बताया था, के pre British period के अंदर, जो बह हमारे हैं पर बहुत सारा gold actually होने लगा था, फाइन, लेकिन surplus trade हमारे पास, हमें trade surplus में Britishers के time पर भी थे, लेकिन उसकी एक सबसे बड़ी problem ये थी, कि हम किसी इसको export कर रहे थे, खूब सारा raw material export कर रहे थे, ब्रिटेन की industries को, चलिए, अचा, trade surplus होने की वज़ा से, हमारा जो revenue हैं, export का revenue, वो भी increase होगा, naturally increase होता था, लेकिन problem ये थी, कि ये जो हमारा revenue था, ये Britishers कभी भी हमारे इंडिया के welfare के लिए, ये हमारे Indian subcontinent के welfare के लिए खर्च नहीं करते थे, ये पूरा का पूरा जो revenue था, ये Britishers के administrative और war expenses को compensate करने में चला जाता था, actually क्या है कि British colony बनी रूल करते थे, वो Indians की help से ही करते थे, means उनके पूरे administration के इंदर Indians ही हुआ करते थे, उनकी forge में और दूसरी जगह पर, सिर्फ officers जो होते थे, वो Britishers के हुआ करते थे, तो यहाँ पर उनको British colony को run करने के लिए, और administration को चलाने के लिए बहुत heavy expenditure करना पड़ता था, और इस heavy expenditure क लिए उनको जो revenue मिलती थी, वो इसी foreign trade की वज़ा से, foreign trade से ही generate होती थी, इसके अलावा, उनको जो war करना पड़ती थी, देखिए, पूरे 200 साल पूरे India के उपर राजनी के उनोंने, slowly slowly India को capture करना, start किया, fine, 1757 से धीरे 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 करके, फिर पूर India को capture उनोंने किया, तो वो war लड़ते थे, अलाग अलाग उस टाइम के जो भी emperors हुआ करते हैं, जो भी kingdom हुआ करते हैं, रियासत ही हुआ करती थी, उन रियासत के महराजाओं से और उनके जो kings थे, उनसे वो लोग war करते हैं, अब उस war के ओपर expenditure भी होता था, तो वो war का पूरे expenditure वो कहां से compensate करते थ इसी foreign trade surplus से ही करते हैं, means हमारी country के export जादा होने के बावजूर भी जब कि आप देखिए, बिटिशर्स से पहले जो हमारा trade surplus या foreign trade surplus हुआ करता था, वो हमारे हां के लोगों के काम में आता था, और उस trade surplus ने हमारी country को सोने की चिडिया बना के रखा था, लेकिन बिटिशर्स ने वही trade surplus को अपने administrative expense और अपने war expenses को compensate करने के काम में लिया, जिस वज़ा से हमारी country का कोई भी development actually in British period के दोरान पर नहीं हुआ, क्योंकि हमारी, जिसको हम बोलता है, drain of wealth, drain of wealth का मतलब होता है, जिसा पेसा हमारे पास आया, तो वही drain out होता गया, और हमारे use के लिए actually वो का में नहीं आया, तो यह हमारे points से इंडिया के foreign trade के during Britishers period आपने देखा होगा, यह 3 points से किस तरह से Britishers ने हमारे foreign trade sector के ओपर attack किया, और मैंने आपको बता है, जिसे कि यहां से food crop से जब वो cash crop पर चले गए, जो हमारे आपके बहुत सारे peasants थे और हमारे आपका बहुत सारा जो इस तरह के natural calamities धिरे-धिरे start होना, start होगा, तो I hope आपको foreign trade sector के अंदर कोई doubt नहीं होगा, still अगर आपको कोई query है, doubt लगती है, तो आप comment section मुझे से पूछ सकते हैं, जितनी जल्दी होगा पढ़कर में आपको इसको reply करने की try करोगा, और अगर यह video आपको useful लगता है, तो